इस चीज़ को एक बार यूज़ करके आप अपने 10 साल पुराने नींबू के पौधे में भी बहुत सारे फूल और फल ले सकते हो दोस्तों। हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ एक नया video के साथ। अगर आपके नींबू के पौधे में बिल्कुल भी फूल और फल नहीं लग रहे हैं या फिर पौधा बिल्कुल बेजान सा दिख रहा है, पौधे में कोई भी ग्रोथ नज़र नहीं आ रहा है, पौधे का हालत बहुत ही ज़्यादा ख़राब है, तो किस तरीके से आप लोग इससे भी ज़्यादा फल अपने पौधे पे ला सकते हो, उसी के बारे में आज के video में आप लोगों से डिटेल में बात करूंगा दोस्तों। आप लोग video को बिल्कुल भी स्किप ना करके ज़रूर लास्ट तक देखिएगा, तभी आपको ठीक से समझ आएगा कि कैसे इसका केयर करना है इस तरीके से बहुत ही ज़्यादा और बहुत ही बढ़िया फल लाने के लिए। video को शुरू करने से पहले आप लोगों से बताना चाहूँगा कि अगर आप लोग इस चैनल पर नए हो तो आप लोग चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लो। तो दोस्तों चलिए आज के video को हम लोग शुरू कर लेते हैं। दोस्तों इस टाइम आपके नींबू के पौधे में बहुत ज़्यादा फूल और फल आते हैं। यही नींबू का सबसे बढ़िया सीज़न है पौधे में बहुत ज़्यादा फूल और फल लगने के लिए। तो इस टाइम आपको पौधे का थोड़ा एक्स्ट्रा केयर तो करना ही पड़ता है। लेकिन अगर पौधे में आपका बिल्कुल भी फूल और फल नहीं लग रहे हैं, पौधा बिल्कुल भी बेजान नज़र आ रहा है, पौधे का कोई भी ग्रोथ नहीं है, आप लोगों ने जैसा नर्सरी से खरीद के लाया था वैसा ही पौधा है, या फिर पौधे के पत्ते या फिर जो टहनियाँ हैं वो धीरे-धीरे सूखते रहे हैं, तो आप लोग कैसे उसका केयर करेंगे वो पहले बताता हूँ। सबसे पहले आप लोग एक काम कर सकते हो कि इस पौधे पे जितना भी टहनियाँ या फिर जो भी सूखा पत्ता, सूखा फल फूल या फिर कोई भी अगर सूखा चीज़ नज़र आ रहा है तो उसको पहले आप लोग तोड़ के पौधे से निकाल दीजिए। और दूसरी बात यह है कि पौधे में अगर बहुत दिनों से फल नहीं आ रहा है तो इस पौधे का जो भी टॉप ब्रांचेस होगा उस टॉप ब्रांच को आप लोग एक से दो इंच प्रूनिंग कर सकते हो। प्रूनिंग करने से पौधे पे दो काम होता है। एक तो यह है कि पौधे को जब आप प्रूनिंग करते हो तो उसके साइड से बहुत ज़्यादा न्यू न्यू लीव्स निकलते हैं और न्यू न्यू टहनियाँ निकलते हैं, जिसमें ही बहुत सारे जो है बड्स आते हैं, बहुत सारे कलियाँ बनते हैं। अगर आपके पौधे पे पुराना ब्रांच लगा हुआ है या फिर पुराना पत्ते हैं तो उसमें कभी भी आप लोग ठीक से जो है फूल और फल नहीं देख पाओगे दोस्तों। इसके अलावा सर्दी के टाइम आपके पौधे के मिट्टी में पानी जमने का खतरा बहुत ज़्यादा रहता है, इसलिए आप लोग अगर पौधे में एक दिन के गैप में पानी डालेंगे तो सबसे बढ़िया रहेगा। अगर आपके पौधे में पानी जमेगा तो आपके पौधे में जितना भी फ्लावर्स या फिर जो भी फल लगते हैं वो सभी पीला पड़ के गिर जाएंगे दोस्तों। इसीलिए हमेशा पौधे पे पानी का इस्तेमाल इस सर्दी के टाइम कम से कम थोड़ा कम कीजिए। दोस्तों नींबू का पौधा बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव पौधा है, मतलब इसमें बहुत जल्दी कीड़ा मकोड़ा का अटैक हो जाता है। इसीलिए आप लोग कोई भी एक अच्छा पेस्टिसाइड पौधे पे ज़रूर से ज़रूर यूज़ कीजिए। अगर आप लोग कोई भी केमिकल पेस्टिसाइड पौधे पे यूज़ नहीं करना चाहते हो तो आप लोग ऑर्गेनिकली एक पेस्टिसाइड मैं बता रहा हूँ वो यूज़ कर सकते हो।
इसको यूज़ करने के लिए आप लोगों को एक चम्मच कोई भी एलोवेरा का जेल लेना है जो बिल्कुल नेचुरल होगा, आपके एलोवेरा पौधे से ही निकालना पड़ेगा वो जेल। एंड उसको आप लोग एक सैशे शैम्पू के साथ बहुत अच्छी तरीके से एक लीटर पानी में मिला लेंगे एंड अपने पौधे पे बहुत अच्छी तरीके से उसे स्प्रे कर दोगे। पौधे पे जितना भी फ्लावर से, जितना भी पत्ते, जो भी फल लगा हुआ है, सभी जगह पे अच्छी तरीके से वो स्प्रे कर दोगे। दोस्तों ये बिल्कुल एक नेचुरल पेस्टिसाइड है, घर पे बना हुआ, इसीलिए आपके पौधे के लिए कोई भी नुकसान नहीं पहुंचेगा। दोस्तों ये जो केयर टिप्स मैंने आप लोगों से शेयर किया, अगर आप लोग अपने पौधे के लिए कंसर्न हो तो आप लोग ज़रूर से ज़रूर इसे फॉलो करोगे। अगर इसे फॉलो नहीं करते हो और अगर आप लोग सोचते हो कि सिर्फ खाद डालने से ही आपके पौधे में नींबू आ सकता है, तो ऐसा कभी भी पॉसिबल नहीं है दोस्तों। आप लोगों को पौधे पे बहुत अच्छी तरीके से केयर करना ही पड़ता है, फिर आपको बहुत अच्छी तरीके से जो है नींबू मिलता है। अभी मैं आप लोगों से वो चीज़ के बारे में बताऊंगा जिसे यूज़ करने से आपके पौधे पे फल और फूल तो आएंगे ही आएंगे। अगर आपके पौधे पे फूल और फल ऑलरेडी आ चुका है और वो अगर पीले पड़ के गिर रहे हैं तो इसके इस्तेमाल से वो भी ठीक हो जाएगा। दोस्तों ये जो चीज़ आप लोग देख रहे हो इसका नाम है फिटकरी। फिटकरी तो आपको किसी भी किराने के दुकान में बहुत ईजीली मिल जाएगा या फिर आप लोग इसे मेडिसिन के दुकान में भी खरीद सकते हो। दोस्तों ये पौधे के लिए एक वरदान है और वो भी ये पूरी तरीके से एक ऑर्गेनिक चीज़ है जो आपके पौधे के लिए बिल्कुल भी हार्मलेस है। इसमें पौधे पे लिए कोई भी नुकसान नहीं पहुंचता दोस्तों। इसको यूज़ करने का तरीका भी बिल्कुल सिंपल है और ये पौधे पे अगर यूज़ करोगे तो आपका पौधे का जो भी प्रॉब्लम है नींबू का, जैसे कि फल गिर जाना या फिर फल नहीं आना, ये सारा प्रॉब्लम भी ठीक हो जाता है। ये बिल्कुल सस्ता है, इसीलिए आपको ज़्यादा पैसा खर्च करने की भी ज़रूरत नहीं है। तो अभी आप लोगों से बताऊंगा कि इसे कैसे आपके पौधे पे यूज़ करना पड़ेगा। इसको पौधे पे इस्तेमाल करने के लिए आप लोगों को सबसे पहले फिटकरी को बिल्कुल पाउडर के फॉर्म में कन्वर्ट कर लेना पड़ेगा। जैसे आप लोग देख रहे हो कि ये जो मैंने कन्वर्ट किया है इससे भी ज़्यादा अगर पाउडर कर सकते हो तो बहुत बढ़िया रहता है। फिर इसका एक चम्मच आपको माप लेना है। उसके बाद इस एक चम्मच फिटकरी को आप लोग एक लीटर पानी में बहुत अच्छी तरीके से घोल लोगे। उसके बाद डायरेक्ट इस मिक्सचर को आप लोग अपने पौधे के मिट्टी में जो है डाल दोगे। दोस्तों ये बिल्कुल ऑर्गेनिक चीज़ है, इसीलिए आपके पौधे के लिए बिल्कुल हार्मलेस है, कोई भी प्रॉब्लम पौधे पे नहीं होगा, बल्कि आपके पौधे पे जो भी प्रॉब्लम आ रहा है वो सारा प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। मैं खुद इस चीज़ को अपने पौधे पे इस्तेमाल करता हूँ और रिजल्ट तो आपके सामने ही है दोस्तों। इस चीज़ को आप लोग सात से दस दिन के गैप में अपने पौधे पे इस्तेमाल कर सकते हो। दोस्तों आज का video आप लोगों को कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में आप लोग ज़रूर बताइए। video अगर आप लोगों को अच्छा लगा हो तो आप लोग इस चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लो। दोस्तों इस चैनल में Plant related बहुत सारे वीडियोस ऑलरेडी मैंने अपलोड किया हुआ है, आप लोग उन वीडियोस को भी ज़रूर देखो, आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो आज के लिए video इतना ही है, मिलते हैं किसी और एक Plant related videos के साथ। तब तक के लिए बाय, जय हिंद एंड वंदे मातरम।